जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। आपका हमारे चैनल the Wisdomers में स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है is technology good or bad for us. तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, क्योंकि हम इस वीडियो में कंक्लूड करेंगे कि Technology हमारे अच्छे के लिए है या फिर हमारे बुरे के लिए है। तो बिना समय गवाए चलिए दोस्तों हम अपना वीडियो शुरू करें। तो चलिए, बैड इफेक्ट्स ऑफ Technology. आजकल हम अपने मोबाइल में बहुत ही बिजी हो गए और ये ऐप बहुत यूज़ करते हैं, जैसे कि टिकटॉक, इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट्सअप एक्सेट्रा। और हम अपने इम्पोर्टेंट टास्क या फिर गोल पे फोकस होने के बजाय हम ये ऐप यूज़ करते हैं। इससे हमारी प्रोडक्टिविटी कम तो होगी ही, साथ में हमारा टास्क भी पूरा नहीं हो पाएगा, यहाँ तक कि हमारा गोल भी नहीं। तो मैं आपको एक एक्सपेरिमेंट बताना चाहता हूँ जो कि कुछ रिसर्चर्स ने किया था एंटरप्रेन्योर्स पे। तो चलिए जानते हैं। तो रिसर्चर्स ने कहा था एंटरप्रेन्योर को कि वो अपना डिवाइस कुछ दिनों के लिए इस्तेमाल ना करे। तो पता है रिजल्ट क्या मिला? एंटरप्रेन्योर्स को नए नए आइडियाज़ आ रहे थे बिजनेस के रिलेटेड, और प्लस वो बहुत ही प्रोडक्टिव हो गए और एक एफिशिएंट बिजनेसमैन बने। और वो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के लिए भी टाइम निकाल रहे थे और उनका रिलेशनशिप और भी गहरा हो रहा था। तो अगर हम भी यही करेंगे तो हमारे साथ भी यही होगा। तो कम यूज़ कीजिए Technology, इतना भी ज़्यादा यूज़ ना करें और अच्छे के लिए करें। तो मैं आपको एक कहानी बताना चाहता हूँ।
तो मैं
आपको एक ब्रायन ट्रेसी की घटना बताना चाहता हूँ। तो ब्रायन ट्रेसी बड़े बड़े एग्जीक्यूटिव के साथ रेस्टोरेंट में गए थे लंच करने। तो एक बड़ा एग्जीक्यूटिव खड़ा हुआ और प्रेयर कर रहा था लंच खाने से पहले। तो ये सब देख के ब्रायन ट्रेसी को खुशी हुई कि 8 में से 4 एग्जीक्यूटिव नीचे झुके हुए थे और उनको लग रहा था कि कितने सीरियस है ये लोग। फिर आखिरी में उनको पता चलता है ये लोग प्रेयर के लिए नहीं सीरियस थे, ये लोग मोबाइल खेल रहे थे। तो हम में से बहुत लोग लंच में भी मोबाइल खेलते हैं और ब्रेकफास्ट में भी मोबाइल। हम तो लगभग एडिक्टेड ही हो गए मोबाइल के प्रति।
तो मैं आपको एक।
और कहानी सुनाना चाहता हूँ एक जर्नलिस्ट के बारे में। एक जर्नलिस्ट था, वो अपने वेकेशन में गया था 2 हफ्तों के लिए। तो जब वो अपने घर आया तो उसने देखा कि उसके इनबॉक्स में लगभग 700 से भी ज़्यादा ईमेल्स थे। तो पता है उन्होंने क्या किया? उन्होंने सातों के सात ईमेल डिलीट कर दिए, क्योंकि वो अपने इम्पोर्टेंट टास्क पे फोकस रखना चाहते थे, ना कि ये फालतू ईमेल्स में। उनको भी पता था कि ये ईमेल फालतू है। तो हम में से भी बहुत लोग यही करते हैं कि हम फालतू ईमेल्स पे ज़्यादा फोकस रखते हैं और जो ज़रूरी ईमेल्स है उसको तो हम देखते ही नहीं है। तो मैं आपको एक फैक्ट बताना चाहता हूँ।
आपका जो ईमेल है उसमें भी आप 80-20 रूल अप्लाई कर सकते हो, यानी 80% फालतू के ईमेल को चेक ना करें और 20% ज़रूरी ईमेल को चेक करें, ताकि आपको 80% रिजल्ट मिले, ना कि 20%। और आप Technology के गुलाम ना बने, मास्टर बनिए, ना कि गुलाम। तो बहुत ही डिसएडवांटेज है Technology का, लेकिन मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा क्योंकि ये वीडियो लंबी हो जाएगी। तो चलिए अभी हम बढ़ते हैं एडवांटेज ऑफ Technology की तरफ।
गुड इफेक्ट्स ऑफ Technology. अगर आप अपने Technology को आपका सर्वेंट बनाएंगे तो आपकी ज़िंदगी सरल और स्मूदर होगी। अगर आप अपने Technology को मास्टर बनाएंगे तो आपकी ज़िंदगी कॉम्प्लेक्स और स्ट्रेसफुल रहेगी। तो आप Technology के द्वारा कुछ नया सीखिए। बहुत सारे सोर्स है आप जिससे कुछ नया स्किल को सीख सकते हो, और मैं आपको कुछ कुछ बताता हूँ, जैसे कि YouTube, then Udemy, Coursera etcetera, बहुत सारे सोर्स है। यहाँ तक कि अगर आपको बायोग्राफी पढ़ना है किसी का तो विकीपीडिया भी एक one of the best source है।
अगर आपको to do list बनाना है तो गूगल प्ले स्टोर में बहुत सारे ऐप है जिससे आप टू do list बना सकते हो और वो आपको रिमाइंड करते रहेंगे कि आपको इस समय क्या क्या काम करना है। और बहुत सारे प्रोडक्टिव ऐप है जिससे आपको प्रोडक्टिव होने में बहुत मदद मिलेगी। और अगर आप एक्सरसाइज करने में बिगिनर हो तो बहुत सारे एक्सरसाइज ऐप है जो आपके लिए बहुत ही कमाल के और यूज़फुल होंगे, तो ट्राई कीजिएगा ज़रूर। और Technology के बहुत ही फ़ायदे हैं, लेकिन हम Technology का फ़ायदा इस वीडियो में नहीं डिस्कस करेंगे, फिर कभी बाद के वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों। किसी ने बिल्कुल सही कहा है, Technology हमारी बुरी मास्टर बन सकती है, लेकिन उतना ही एक अच्छा सर्वेंट भी बन सकती है। वो हम पे हम उसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, बहुत ही अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलूँगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड स्टे ट्यून।